Saksham News India में आपका स्वागत है। मैं हूं शालिनी सिंह और आप देख रहे हैं Saksham News India की विशेष रिपोर्ट। भाजपा नेता खैर चेयरमैन पंकज पवार पर फर्जी तरीके से अनुसूचित जाति का प्रमाण पत्र बनवाने का आरोप लगाते हुए व फर्जी तरीके से बनवाए हुए प्रमाण पत्र को निरस्त करने की मांग को लेकर समाज सेवी के एल पंडित व राजेश चौधरी तहसील प्रांगण में अनिश्चितकालीन हड़ताल पर बैठे हुए हैं। हमारे संवाददाता कैलाश गोयल ने की उनसे बातचीत, क्या कुछ कहना था देखिए।
इस वक्त हम खड़े हुए हैं जिला अलीगढ़ के तहसील खैर के तहसील प्रांगण में और यहाँ पर कुछ समाज सेवी भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं। आइए जानेंगे क्यों ये भूख हड़ताल पर यहाँ पर बैठे हुए हैं। जी, आपका नाम?
मेरा नाम राजेश चौधरी है। हम भूख हड़ताल पर इसलिए बैठे हुए हैं कि खैर नगर पालिका चेयरमैन पंकज पवार ने तहसीलदार के फर्जी हस्ताक्षर स्कैन कर अपने जो है जाति प्रमाण पत्रों को बहाल किया है, जो वास्तविकता में ठाकुर जाति के हैं। अनुसूचित जाति का उन्होंने जाति प्रमाण पत्र बना बनवा लिया था, जो निरस्त कर दिए गए थे तहसील प्रशासन ने जांच करने के बाद। और लंबे समय से 2013 से हम इस लड़ाई को लड़ रहे हैं, कोई अधिकारी हमारी सुन नहीं रहा है। अब हमें उम्मीद है कि भ्रष्टाचार विरोधी सरकार है, जरूर हमें सफलता मिलेगी और हमारी बात जो है सीएम साहब तक पहुंचेगी। हमारी बात डीएम साहब भी सुनेंगे। इसमें जो है डीएम साहब ने कमेटी भी गठित कर रखी है, जिसमें समाज कल्याण अधिकारी महोदय और हमारे अपर जिला अधिकारी वित्त एवं राजस्व जांच कर रहे हैं। लेकिन एक सप्ताह का जो हमें समय दिया पिछली पंद्रह तारीख को, नौ मार्च का लेटर था जो सत्रह तारीख को समय बाउंड हो गया, लेकिन आज तक उसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई। हमारी मजबूरी है, वो पंकज पवार दुरुपयोग कर रहे हैं अपने जो है लगातार अधिकारों का, जबकि वो वास्तविकता में ठाकुर जाति के हैं, सामान्य वर्ग से चेयरमैन बने हुए।
अच्छा, हमारे साथ में यहाँ खैर के कुछ सभासद भी मौजूद हैं, वो सहयोग कर रहे हैं यहाँ भूख हड़ताल में, उनसे भी जानेंगे क्यों ये हड़ताल की जा रही है।
हड़ताल जो ये की जा रही है, ये चेयरमैन पंकज पवार जो हैं खैर नगर पालिका के, इनके विषय में की जा रही है। ये जो है लाभ जो ले रहे हैं एससी का, ये फर्जी तरीके से ले रहे हैं।
अच्छा, जैसे कि पिछले कुछ टाइम पहले भी आप यहाँ पे भूख हड़ताल पर बैठे थे, तो एक दिन के लिए आप यहाँ पे भूख हड़ताल पे बैठे, तो क्या प्रशासन से कुछ आपको सहायता मिली, क्या कोई कार्रवाई हुई, क्यों आप दोबारा से यहाँ पे फिर से भूख हड़ताल पर बैठे?
माननीय जिलाधिकारी महोदय ने हमको एक सप्ताह के लिए एक लेटर दिया था कि सात दिन के अंदर अंदर हम तुम्हारे इस निर्णय को खत्म कर देंगे, लेकिन सात दिन समय होने के बाद में जिलाधिकारी महोदय के लेटर पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। इसलिए कार्रवाई न होने के कारण हम दोबारा भूख हड़ताल करने को मजबूर हुए हैं। और अब ये भूख हड़ताल हमारी शासन सत्ता प्रशासन से निवेदन है कि जब तक चलेगी, जब तक हमको न्याय नहीं मिल जाएगा, या तो शासन इसको ठाकुर जाति माने या एससी जाति माने, एक जाति का सर्टिफिकेट दे देगा। हमारी कमियां हैं को शासन जेल भेज दे, इनकी कमियां हैं इनको जेल भेज दे।